करता हूँ हमारे चैनल पर। जैसा कि हम लोगों ने कहा था कि NUMBER SYSTEM में हम लोग प्राइम नंबर कंप्लीट कर चुके हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स कंप्लीट कर चुके हैं, यानी नंबर्स के बारे में हम लोग जान चुके हैं कौन-कौन से नंबर्स होते हैं, किस-किस प्रकार के नंबर होते हैं, क्या प्रॉपर्टीज होती हैं उनकी। दूसरी जो हमारी class थी जो सबसे इंपॉर्टेंट थी प्राइम नंबर्स पे, प्राइम नंबर हम लोगों ने जाने, कंपोजिट नंबर जाने, इवन ऑड नंबर जाना, और हम लोगों ने देखा को प्राइम क्या होता है, ट्विन प्राइम क्या होता है। तो हम लोग उसी अपने NUMBER SYSTEM में अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक एसएससी का, जिस पे क्वेश्चन आना ही आना है आपके एग्जामिनेशन में, रूल्स ऑफ डिविजिबिलिटी पढ़ेंगे, यानी डिविजिबिलिटी रूल्स पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग देखेंगे कि किसी भी नंबर या किसी भी संख्या की क्या डिविजिबिलिटी होगी किसी भी अन्य नंबर से। ठीक है, चलिए तो जल्दी से आप सभी लोग ज्वाइन हो जाइए, फिर हम लोग आज की class को शुरू करते हैं। जल्दी से आप सभी लोग ज्वाइन हो जाइएगा। थोड़ा सा नेटवर्क इशू की वजह से class में थोड़ी सी रुकावट हुई, क्षमा चाहते हैं उसके लिए। चलिए तो अब हम लोग शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक कि हम लोगों के डिविजिबिलिटी रूल क्या होते हैं। तो देखिए आपके सामने दिख रहा होगा कि सबसे पहले हम लोग डिविजिबिलिटी बाई टू पढ़ेंगे, लेकिन आपको पता है नेचुरल नंबर और होल नंबर में हम लोगों ने दो नंबर्स और पढ़े थे जिनको हम लोग कहते हैं जीरो और वन। तो पहले हम लोग क्या जीरो की डिविजिबिलिटी देखते हैं। ठीक है, पहले हम लोग क्या चेक करेंगे, जीरो की डिविजिबिलिटी चेक करेंगे। तो दो की डिविजिबिलिटी पढ़ने से पहले आपको क्या जानना जरूरी है कि हमारे जीरो की डिविजिबिलिटी क्या होती है। जीरो की डिविजिबिलिटी, तो हम लोग जीरो की डिविजिबिलिटी की बात करें, आप लोग डाल देंगे heading divisibility of zero, divisibility rule काहे का, जीरो का हम लोग देखेंगे आज। पहले सबसे पहले जीरो के डिविजिबिलिटी रूल से शुरू करेंगे। तो आपको पता होगा जीरो को अगर हम लोग किसी भी नंबर से डिवाइड करें, ठीक है, किसी भी नंबर को हम लोग जीरो से डिवाइड करें, क्या हमारे पास आता है एज अ रिमाइंडर? हमारे पास एज अ रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा, यानी हमारे पास कुछ भी नहीं आएगा। ठीक है, तो अगर हम लोग बात करें, हम लोग किसी भी संख्या को एनी नंबर किसी भी संख्या को जीरो से डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ जीरो को हम लोग जीरो से नहीं डिवाइड कर सकते, क्योंकि जीरो को जीरो से अगर हम लोग डिवाइड करेंगे तो हमारे पास जो फॉर्म बनेगी उसको हम लोग बोलते हैं अनडिफाइंड। जो हमारे पास फॉर्म आएगी वो कैसी आएगी, अनडिफाइंड, यानी उसका मान हमें नहीं पता होगा। तो एनी नंबर, एनी नंबर हम लोग लिख सकते हैं इसमें जीरो के डिविजिबिलिटी में any number is divisible by, by zero except zero, यानी जीरो के अलावा हम लोग किसी भी नंबर को जीरो से डिविजिबल कर सकते हैं। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है, जो लाइन लिखी है एक्सेप्ट जीरो, यानी अगर दुनिया में कोई भी नंबर एक्स वाई जेड है उसको हम लोग जब जीरो से डिवाइड करेंगे, चेक करना हो तो वो हमेशा जीरो से कंप्लीटली क्या होगा, डिविजिबल होगा। लेकिन जब हम लोग कह रहे हैं जीरो को ही अगर हम लोग जीरो से डिविजिबल करें तो ये हमारा कैसा नंबर होता है, अनडिफाइंड। ये हमारा कैसा नंबर होता है, अनडिफाइंड नंबर होता है। ठीक है, तो इस चीज को आप लोग ध्यान रखेंगे, दुनिया का कोई भी नंबर होगा वो हमेशा जीरो से क्या होगा, पूर्णतः डिविजिबल होगा। लेकिन अगर हम लोग जीरो को ही जीरो से डिवाइड कर देंगे तो वो हमारा कैसा अनडिफाइंड नंबर होगा, वो हमारी कैसी क्वांटिटी होगी, अनडिफाइंड होगी। तो इस चीज को ध्यान रखना है। अगर हम लोग बात करें वन से डिविजिबिलिटी की, तो वन सिर्फ वन से ही डिविजिबल होगा। ठीक है, one is only divisible by one. One को हम लोग सिर्फ एक से ही डिविजिबल कर सकते हैं और दुनिया में किसी भी नंबर को हम लोग एक से पूर्णतः विभाजित नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये चीज आपको वन के बारे में याद रखनी है। लेकिन जीरो की बात आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि जीरो हर नंबर से डिविजिबल होगा, दुनिया का कोई भी संख्या हो वो जीरो से हमारी डिविजिबल होगी। लेकिन अगर हम लोग जीरो को जीरो से डिवाइड करेंगे तब वो हमारा कैसा नंबर बन जाएगा, अनडिफाइंड फॉर्म हो जाएगी, जिसको हम लोग इलेवेंथ और ट्वेल्थ में पढ़े थे, जिनको हम लोग इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बोलते हैं। ठीक है, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बोलते हैं। तो इसको आप लोग नोट कर लेंगे। अब हम लोग पहले अपने डिविजिबिलिटी रूल पे चलते हैं, डिविजिबिलिटी ऑफ टू। अगर हम लोग डिविजिबिलिटी बाई टू की बात करें, ठीक है, तो हमारे दो की डिविजिबिलिटी क्या होती है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि हमारी दो की डिविजिबिलिटी की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो दो से हमारा कोई भी संख्या दो से हमारी कब डिविजिबल होगी, जब उस संख्या की जो लास्ट डिजिट है, या कि जिसे हम लोग कह सकते हैं यूनिट डिजिट्स, जो उस संख्या की यूनिट डिजिट होगी वो कैसी होनी चाहिए, एक इवन संख्या होनी चाहिए। ठीक है, दो की डिविजिबिलिटी की अगर हम लोग बात करें तो दो की डिविजिबिलिटी तभी हम लोग बता सकते हैं जब कोई भी नंबर, कोई भी नंबर अगर हमारे पास दे रखा है, अगर हम लोग किसी भी नंबर की बात करें तो कोई भी नंबर दो से तब डिविजिबल होगा, जैसे हमारे पास एक नंबर है एक्स वाई जेड, तो अगर हमको इसकी दो से डिविजिबिलिटी चेक करनी है तो ये नंबर दो से तभी डिविजिबल होगा तो जब ये z, जब ये z क्या होगा, एक इवन नंबर होगा। जब ये z जो है हमारे पास कैसा नंबर होगा, एक इवन नंबर होगा, तभी वो संख्या हमारी क्या होगी, दो से डिविजिबल होगी। और अगर हम लोग इवन संख्याओं की बात करें तो इवन संख्या हमारी कौन सी हो जाएँगी, zero two four six eight और क्या हो जाएगा, अब सिंगल डिजिट की है तो हम लोग की कितनी इवन डिजिट्स हो जाएँगी, जीरो टू एट हो जाएँगी, ठीक है, जीरो टू फोर। मतलब किसी भी संख्या के अगर लास्ट में इन पाँचों डिजिट में से कोई भी डिजिट होगी तो वो नंबर हमारा क्या होगा, टू से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। इस चीज को आप लोग नोट कर लेंगे। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन देखेंगे अपनी दो की डिविजिबिलिटी पे, क्वेश्चन से समझेंगे, ठीक है। इतनी बात आपको समझ आई कि दो की डिविजिबिलिटी हमारी क्या होती है, ठीक है, कि कोई नंबर अगर उसकी जो यूनिट डिजिट है या उस नंबर की लास्ट डिजिट है अगर वो zero two four six eight में से कुछ भी है तो वो नंबर हमारा क्या होगा, कंप्लीटली टू से डिविजिबल होगा। चलिए एक एग्जांपल की मदद से समझते हैं, एक एग्जांपल देखते हैं। तो एग्जांपल की अगर हम लोग बात करें दो की डिविजिबिलिटी के, ठीक है, तो आपके पास देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन दे रखा है जिसमें हम लोग दो की डिविजिबिलिटी चेक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिखा है, find whether number 102445 is divisible by two और नॉट. पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्या दे रखा है कि हमें बताना है ये जो नंबर दे रखा है, ये जो नंबर है, अगर हम लोग क्वेश्चन वन की बात करें, क्वेश्चन वन की बात करें, हमसे लिखा है कि find the whether the number, number हमारे पास क्या दे रखा है वन जीरो टू फोर और क्या दे रखा है फोर फाइव, ये नंबर हमारे पास दे रखा है और हमें बताना है क्या ये नंबर जो हमारे पास दिया है ये हमारा नंबर दो से डिविजिबल है या नहीं है। तो अभी हम लोगों ने क्या डिस्कस किया कि हमारी दो की डिविजिबिलिटी क्या होती है। अभी हम लोगों ने देखा कि हमारी दो की डिविजिबिलिटी क्या होती है, जो यूनिट डिजिट होती है हमारे किसी भी संख्या की, यूनिट डिजिट्स क्या होनी चाहिए, यूनिट डिजिट्स हमारी एक इवन नंबर होनी चाहिए। यूनिट डिजिट क्या होनी चाहिए, इवन नंबर होनी चाहिए। और इवन नंबर कौन से होते हैं, जीरो टू फोर सिक्स और एट। तो अगर हम लोग बात करें इस संख्या की, यहाँ पे हम लोग इस नंबर की बात करें तो नंबर हमारे पास है वन जीरो टू फोर और फोर फाइव, यानी जो हमारे यूनिट डिजिट है, जो हमारी लास्ट डिजिट है, वो इन टर्म्स पे सेटिस्फाई नहीं कर रही। ये जो नंबर है इनमें से कोई भी नंबर नहीं है, यानी ये नंबर हमारा क्या होगा, दो से डिविजिबल नहीं होगा। ये जो हमारी दी गई संख्या है वो दो से क्या होगी, डिविजिबल नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे जो लास्ट डिजिट है वो क्या दे रखी है, फाइव दे रखी है। और अगर लास्ट डिजिट फाइव है तो वो संख्या क्या होगी हमारी, कभी भी दो से पूर्णतः विभाजित नहीं हो सकती, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है। दूसरे क्वेश्चन की बात करें अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर टू की बात करें, हर एक डिविजिबिलिटी रूल पे आपको क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है? अगर हम लोग दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो लिखा है फाइंड ऑड वन आउट। अब आपसे एग्जामिनेशन में इस टाइप का भी क्वेश्चन दे दिया जाएगा कि आपको एक सीरीज दे रखी है नंबर की, उसमें आपसे पूछ दिया जाएगा कि इसमें से विभिन्न कौन है, ऑड वन हमको क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो देखिए हमारे पास क्या सीरीज दे रखी है, अगर हम लोग देखें तो लिखा है सिक्सटीन, फिर हमारे पास दे रखा है एटीन, फिर दे रखा है टू टू फाइव सिक्स यानी दो हजार दो सौ छप्पन दे रखा है हमें, और एट द लास्ट दो संख्या हमें कौन सी दे रखी है, टू एट नाइन थ्री फोर, और एट द लास्ट हमें एक नंबर और दे रखा है पांच चार और ट्रिपल थ्री दे रखा है, ठीक है। तीन बार क्या दे रखा है, तीन। अब हमसे पूछा गया है इनमें से हमें ऑड वन फाइंड आउट करना है, कि हमें बताना है कि इनमें से कौन सा एकदम अलग है, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें, हम लोग डिविजिबिलिटी बाई टू की चेक कर रहे हैं, टू की डिविजिबिलिटी देख रहे हैं, तो हम लोगों को इसमें से देखना है अलग कौन है। तो अगर हम लोग सिक्सटीन की बात करें तो सिक्सटीन क्या है, हमारी दो की डिविजिबिलिटी में सेटिस्फाई कर रहा है, क्योंकि लास्ट में क्या है, यूनिट डिजिट पे कौन सा कौन सी डिजिट है, छह है। अगर हम लोग बात करें अट्ठारह की तो अट्ठारह भी हमारा यूनिट डिजिट है, आठ हमारा क्या है, यूनिट डिजिट है, जो कि हमारी डिविजिबिलिटी ऑफ टू को सेटिस्फाई कर रहा है। अगर हम लोग इस नंबर की बात करें तो लास्ट पे कौन सा है, छह, यानी ये भी हमारा क्या होगा, दो से कंप्लीटली डिविजिबल होगा नंबर। अगर हम लोग इस संख्या की बात करें दो आठ नौ तीन चार, तो लास्ट में कौन सा टर्म है, चार है। लास्ट में कौन सा टर्म है, चार है, यानी ये भी हमारा क्या होगा नंबर, दो से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। लेकिन अगर हम लोग इस नंबर की बात करें, इस नंबर की अगर हम लोग बात करें तो लास्ट में हमारे पास क्या दे रखा है, तीन दे रखा है, तो हमें पता चल गया तीन हमारा क्या है, इवन नंबर नहीं होता है, तो हमारा ये नंबर कैसा होगा, दो से कंप्लीटली डिविजिबल नहीं होगा, तो ये नंबर हमारा कैसा हो जाएगा, ऑड हो जाएगा। सीरीज में ये नंबर हमारे पास कैसा नंबर आ जाएगा, ऑड नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो आपसे एग्जामिनेशन में इस टाइप का भी क्वेश्चन दे सकते हैं कि आपसे एक सीरीज दे रखी होगी और आपसे पूछेंगे कि इसमें से हमें क्या बताइए, एक ऑड वन बताइए, या जो सबसे अलग है सीरीज से, ठीक है। अब हमको एक question next question number three की बात करें, अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें तो क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे क्या पूछा गया है, are the given number divisible by two और नॉट, यानी हमें बताना है कि ये जो दिए गए नंबर है, पहला नंबर हमें दे रखा है एक सौ बाईस, ठीक है, दूसरा नंबर हमें दे रखा है चौदह सौ छप्पन, ठीक है, दूसरा नंबर क्या दे रखा है चौदह सौ छप्पन, और तीसरा हमें दे रखा है तीन चार आठ नौ छह। अब हमें बताना है ये तीनों नंबर दो से डिविजिबल है या नहीं, ठीक है। तो ऐसा भी क्वेश्चन आपसे एग्जामिनेशन पे पूछ सकते हैं कि आपको नंबर्स दे रखे होंगे और आपको क्या बताना होगा कि ये नंबर दो से हमारे डिविजिबल है या नहीं। तो अगर हम लोग पहले नंबर की बात करें तो लिखा है एक सौ बारह, लास्ट में यूनिट डिजिट या हमारी लास्ट डिजिट कैसी है, इवन नंबर है। लास्ट डिजिट हमारी कैसी है, एक इवन नंबर है, ठीक है, इवन नंबर है, यानी ये नंबर हमारा क्या होगा, दो से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। तो एक सौ बाईस हमारा क्या होगा, दो से कंप्लीटली हमारा डिविजिबल होगा। अगर हम लोग बात करें वन फोर फाइव सिक्स की, लास्ट में हमारा कैसा नंबर है, एक इवन नंबर है, कैसा नंबर है, इवन नंबर, यानी ये भी नंबर हमारा क्या होगा, दो से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। और अगर हम लोग अंतिम संख्या की बात करें तो हमारे पास संख्या दे रखी है तीन चार आठ नौ छह। जैसे अगर हम लोग देखें तो लास्ट में हमारे पास कैसा नंबर है, इवन नंबर है, यानी ये भी हमारा क्या होगा, दो से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। तो अगर हम लोग बात करें तो हमारी जो नंबर्स दे रखे थे ये तीनों नंबर हमारे क्या हैं, दो से कंप्लीटली डिविजिबल हैं, ठीक है। तो ये तीनों नंबर हमसे हम लोग कह सकते हैं is completely, completely divisible by किससे है, टू से, ठीक है। तो ये तीनों नंबर हमारे कंप्लीटली डिविजिबल बाई टू हैं। तो इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लेंगे, इसी टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे, ठीक है। आपसे क्वेश्चन या तो पहला सीधे पूछ सकता है, आपके पास एक नंबर दे रखा है, आपसे पास एक नंबर दे रखा है और आपसे पूछा गया है कि ये नंबर दो से डिविजिबल है या नहीं, ठीक है, दो से डिविजिबल है या नहीं। एक कभी कभी आपसे एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन और पूछ देता है, जैसे आपको ये पूरा नंबर ना देखे, आपको एक क्वेश्चन दे दिया गया है two one zero two four five और आपसे दे दिया गया वाई। अब हमसे पूछा गया है is this number divisible by two और नॉट, ये नंबर दो से कंप्लीटली डिविजिबल है या नहीं है, ठीक है। दो कंडीशन हमसे पूछ दी गई। अब हमको कुछ ऑप्शन दे दिया गया find the value of Y, और हमसे चार ऑप्शन दे दिए गए कि वाई की वैल्यू क्या होगी, दो होगी, तीन होगी, या सात होगी, या पांच होगी, ठीक है। तो हमें पता है हमने दो की डिविजिबिलिटी में क्या सीखा है कि दो की डिविजिबिलिटी में हमने ये सीखा है कि हमारी जो लास्ट डिजिट होगी वो इवन नंबर होगी। जब भी वो इवन नंबर होगी तभी वो संख्या हमारी क्या होगी, दो से पूर्णतः विभाजित होगी। यानी हमें पता है ये y कैसा नंबर होना चाहिए, एक इवन नंबर होना चाहिए। और इवन नंबर हमारे कौन से होते हैं, zero two four six eight, ये हमारे क्या है, सिंगल डिजिट के इवन नंबर है, ठीक है। तो हमें पता चल गया कि हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, टू सही हो जाएगा, यानी y की एक्यूरेट वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी, ठीक है। तो इस टाइप का भी क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में दे सकता है, ठीक है। नोट कर लीजिएगा इसको। फिर हम लोग अपनी आगे की डिविजिबिलिटी थ्री की डिविजिबिलिटी देखते हैं। नोट कर लीजिएगा, टू की डिविजिबिलिटी हमारी यही होती है, नोट कर लीजिए इसको सभी लोग। चलिए इसके आगे अब हम बात करते हैं तीन की डिविजिबिलिटी की। तो अगर हम लोग तीन की डिविजिबिलिटी की बात करें तो तीन की डिविजिबिलिटी हम लोग देख लेते हैं क्या होती है। तो अगर हम लोग डिविजिबिलिटी बाई थ्री देखें तो देखिए तीन और हमारी नौ की, नौ और हमारा तीन क्या है, आपस में कॉमन मल्टीपल है। तीन का ही मल्टीपल क्या है हमारा नौ है। तो जो तीन की डिविजिबिलिटी होगी वही हमारी सेम क्या होती है, नाइन की डिविजिबिलिटी होती है। तो अब हम लोग कंबाइन देखें तीन और नौ की, यानी ये जो हमारे पास डिविजिबिलिटी दे रखी है ये कंबाइन दे रखी है हमें तीन और नौ की, ठीक है।
ये जो डिविजिबिलिटी रूल दे रखा है, ये तीन और नौ का क्या है? कंबाइंड रूल हमें दे रखा है। रूल क्या है? तीन की डिविजिबिलिटी और नौ की डिविजिबिलिटी क्या होगी? A number is completely divisible by three और nine if the sum of digit is completely divisible by three और नाइन यानी कोई भी संख्या तभी तीन से कंप्लीटली डिविजिबल होगी, तभी तीन से कंप्लीटली विभाजित होगी जब उस संख्या का जो योग है, सम है, वो नौ से या तीन से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। ये इस चीज़ को समझते हैं। हमसे ये कहा गया है कि कोई भी नंबर, कोई भी संख्या अगर हमारे पास दे रखी है एक्स वाई जेड, ये हमारी नौ या तीन से, हमारी नौ या तीन से तभी कंप्लीटली डिविजिबल होगी जब इस संख्या का जो सम होगा, इस संख्या का जो सम होगा वो क्या होगा, नौ या तीन से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। ठीक है, ये हमसे बेसिकली स्टेटमेंट में कहा गया है, a number is completely divisible by three और nine if the sum of digit is completely divisible by three और नाइन। ठीक है, तो इतनी सी बात आपको समझ आई। बहुत इजी है हमारा स्टेप हमारी थ्री की डिविजिबिलिटी का। आपके पास एक एग्जांपल दे रखा है। अगर हम लोग एग्जांपल की बात करें तो एग्जांपल हमसे दे रखा है three five four, three five four एक नंबर हमसे दे रखा है। हमसे पूछा गया है ये तीन से डिविजिबल है या नहीं। हमसे पूछा गया है तीन से ये डिविजिबल है या नहीं है। तो अगर हम लोग बात करें थ्री फाइव फोर की तो इनका सम ऑफ़ डिजिट क्या होगा, थ्री प्लस फाइव और प्लस हमारे पास क्या हो जाएगा फोर। तो इनका सम ऑफ़ डिजिट कितना आया, पांच चार नौ और बारह, जो कि बारह हमारा क्या होता है तीन से कंप्लीटली डिविजिबल होता है। यानी ये जो संख्या है ये भी हमारी क्या होगी, तीन से कंप्लीटली डिविजिबल होगी। ठीक है, अगर सेम इसी संख्या को हम लोग नौ से डिविजिबिलिटी चेक करें तो हमारे पास आ रहा है बारह, यानी ये संख्या हमारी क्या है, ये संख्या हमारी नौ से कंप्लीटली डिविजिबल क्या है, नहीं है। अगर हम लोग दूसरा एग्जांपल देखें one four one four seven five five, अगर हम लोग इस संख्या को देखें ये हमारी तीन या नौ से कंप्लीटली डिविजिबल है या नहीं, तो अगर हम लोग बात करें इनके सम की तो संख्या का सम कितना हो जाएगा one four five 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 और सेवन, यही तो नंबर हमसे दे रखा है। तो अगर हम लोग इसके सम की बात करें तो हमारे पास सम कितना आ जाएगा सत्रह, सत्रह चार हो जाएगा इक्कीस और बाईस, यानी ये नंबर अगर हम लोग बात करें बाईस, तो बाईस क्या होता है, ना ही हमारा तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है, बाईस ना ही हमारा तीन से कंप्लीटली डिविजिबल है और ना ही ये हमारा नंबर नौ से कंप्लीटली डिविजिबल है। यानी ये जो दी गई संख्या है one four seven five five, one four seven five five, ये ना ही हमारी तीन से डिविजिबल होगी और ना ही हमारी नौ से डिविजिबल होगी। तो आपको पता चल गया हमारा तीन का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है और नौ का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है। एक बार फिर हम रिपीट करे दे रहे हैं कि हमारा ए नंबर जो अगर है वो डिविजिबल बाई थ्री या नाइन कंप्लीटली कब होगा, जब उस संख्या का जो सम है, जो सम है, योग है उस संख्या का, वो अगर हमारा तीन और नौ से कंप्लीटली डिविजिबल होगा तभी हमारा नंबर भी तीन और नौ से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। ठीक है, इतनी बात समझ आई। अब हम लोग इस पे क्वेश्चन देखते हैं, कुछ इस पे कुछ क्वेश्चन देखते हैं कि हमारे तीन के डिविजिबिलिटी पे क्या क्या क्वेश्चन हो सकते हैं।
ठीक है, तो तीन की डिविजिबिलिटी की अगर हम लोग बात करें तो आपके सामने तीन और नौ की डिविजिबिलिटी पे क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमारे पास क्या दे रखा है, हमसे प्रश्न पूछा गया है कि consider the following number which are divisible by nine using the test of divisibility. ठीक है, अब हमें बताना है इनमें से कौन सी संख्या हमारी नौ से डिविजिबल होगी, किसके बेसिस पे, नौ के डिविजिबिलिटी रूल से। ठीक है, तो नौ का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है ये भी हम लोग लिख लेते हैं कि sum of digit, sum of digit, sum of digit should be, should be divisible by, by nine, तभी हमारा नंबर भी क्या होगा, नौ से कंप्लीटली डिविजिबल होगा या तीन से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। तो देखिए हमारे पास कौन कौन सी संख्या दे रखी है। पहला हमारे पास दे रखा है 99, 99 दे रखा है। अगर हम इनका सम ऑफ डिजिट करें तो सम ऑफ डिजिट इनका क्या आएगा, 18 आएगा, और 18 में पता है हमारा 9 से कंप्लीटली डिविजिबल होता है, यानी 99 भी हमारा क्या होगा, 9 से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। अगर बात करें 198 की, 198 का हमारा सम ऑफ डिजिट क्या आ जाएगा, 1 प्लस नाइन प्लस एट, यानी इनका सम ऑफ डिजिट हमारे पास कितना आ रहा है, 18, यानी ये भी हमारा नंबर क्या हो जाएगा, 9 से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा। अगर हम लोग बात करें 171 की, 171 का हमारा सम ऑफ डिजिट क्या आएगा, तो 9 के बराबर आएगा, यानी ये भी नंबर, ये संख्या भी हमारी क्या होगी, 9 से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि कैसे 171 को आप लोग 9 से काटिए तो कितनी बार जाएगा, 9 एक कम 9 है, और 9 नवैया कितना हो जाता है, 81 हो जाता है। ठीक है, तो ये नंबर हमारा क्या है, पूरा 9 से कंप्लीटली डिविजिबल है। तो हमारा 99 कंप्लीटली डिविजिबल है, 98, 198 कंप्लीटली डिविजिबल है, 171 कंप्लीटली डिविजिबल है। अगर हम लोग बात करें 9, 9, 9 और 9, 9990 की, तो इनका सम ऑफ डिजिट अगर हम लोग देखें तो 9 प्लस 9 प्लस 9 प्लस 0, तो हमारे पास सम ऑफ डिजिट कितना आया, 27 आया, जो भी हमारा क्या है, 9 से कंप्लीटली डिविजिबल है। अगर एट द लास्ट हम लोग बात करें 3 4 1 1, लास्ट में नंबर कौन सा दे रखा है, 3 4 1 1 दे रखा है, इनका सम ऑफ डिजिट कितना आएगा, 3 प्लस 4 प्लस 1 प्लस 1, तो हमारे पास सम ऑफ डिजिट कितना आ गया। ठीक है, सम ऑफ डिजिट की बात करें तो सम ऑफ डिजिट क्या है, 9 है, यानी ये भी हमारा क्या हो जाएगा, नंबर 9 से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा। यानी ये पाँचों नंबर हमारे क्या है, 9 से कंप्लीटली डिविजिबल है, अगर हम लोग 9 के रूल की बात करें। ठीक है, अब अगर हमसे कह दिया जाए कि इन यही नंबर्स हमारे क्या 3 से डिविजिबल हैं, तो अगर हम लोग 3 से डिविजिबिलिटी चेक करें तब भी हम लोग क्या करेंगे, सम ऑफ डिजिट ही करेंगे। तो 3 से डिविजिबिलिटी अगर हम लोग चेक करें तो 18 जो है, 18 जो है छह तीन अठारह, यानी हमारा ये नंबर 3 से भी क्या है, कंप्लीटली डिविजिबल है। ये नंबर हमारा 3 और 9, 3 और 9 दोनों से कंप्लीटली क्या है, डिविजिबल है। अगर हम लोग बात करें 118 की। एक सौ अट्ठानबे में भी हमारा सम ऑफ़ डिजिट कितना आ रहा है? अट्ठारह, यानी ये नंबर भी हमारा तीन और नौ से क्या है? कंप्लीटली डिविजिबल है। तीन और नौ से क्या है? कंप्लीटली डिविजिबल है। एक सौ इकहत्तर की बात करें तो आ रहा है नौ, यानी ये भी नंबर हमारा तीन और नौ से क्या है? कंप्लीटली डिविजिबल है। अगर हम लोग सत्ताईस की बात करें तो सत्ताईस भी हमारा क्या होता है? तीन से डिविजिबल होता है कंप्लीटली, ठीक है। और एट द लास्ट हम लोग बात करें तो ये दोनों नंबर हमारे क्या है? नौ और तीन दोनों से कंप्लीटली डिविजिबल है। तो इतने इस आई होप आपको इन एग्जाम्पल से नौ की डिविजिबिलिटी समझ आ गई होगी, ठीक है। नौ और तीन की डिविजिबिलिटी समझ आ गई होगी कि कैसे इस पे क्वेश्चन बनता है, ठीक है। अब थोड़ा सा हम क्वेश्चन बढ़ते हैं आगे। हमसे पूछा गया है which number is divisible by both nine, ठीक है। Which number is divisible by nine हमसे पूछा गया है। अब हमारे पास संख्या देखिए क्या दे रखी है, नंबर हमारे पास क्या दे रखे हैं दस हजार अट्ठानबे। तो हम लोग यहीं पे इनको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अगर हम लोग इसका सम ऑफ डिजिट देखें तो कितना आएगा, सम ऑफ डिजिट कितना आएगा, नौ और आठ और एक कितना हो जाएगा, नौ, यानी अट्ठारह आ जाएगा। यानी ये नंबर हमारा क्या है, नौ से कंप्लीटली डिविजिबल है। दूसरे की अगर हम लोग बात करें आठ एक नौ और दस, यानी ये नंबर हमारा क्या हो जाएगा, नौ से डिविजिबल नहीं होगा। थर्ड नंबर की बात करें, हमारे पास दे रखा है एक हजार नवासी, ठीक है, दस हजार नवासी दे रखा है, यानी नौ और कितना हो गया आठ, यानी ये भी नंबर हमारा क्या हो जाएगा, नौ से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा, क्योंकि सम ऑफ डिजिट कितना आ रहा है, अट्ठारह आ रहा है। एट द लास्ट अगर हम लोग बात करें, लिखा है आठ और आठ आठ कितना हो गया, सोलह, यानी ये नंबर हमारे पास क्या हो गया, नौ से डिविजिबल नहीं है। तो हमारे कौन से नंबर इसमें नौ से डिविजिबल है, तो दस हजार हमारे पास कितना दे रखा है, अट्ठानबे, ये नंबर हमारा नौ से कंप्लीटली डिविजिबल है, और दस हजार नवासी ये नंबर हमारा क्या है, नौ से कंप्लीटली डिविजिबल है। तो ये दोनों नंबर हमारे क्या हो जाएंगे, नौ से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएंगे। तो इन क्वेश्चन को आप लोग नोट कर लीजिएगा, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। फिर हम लोग थोड़ा सा इससे टिपिकल क्वेश्चन देखते हैं जो हमारे एग्जामिनेशन में आ सकते हैं। ये वाला भी क्वेश्चन हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आपसे क्वेश्चन दे देगा, ऐसी सीरीज दे रखा होगा और आपसे पूछेगा which of the following is number is divisible by nine, आपको ऑप्शन दे रखा होगा। ये आपसे फाइंड ऑड वन आउट कह सकता है, ये आपको दे रखता है ऐसे which of the number is divisible by nine, आपको चार ऑप्शन दे दिए। अब आपको बताना है कि नौ से कौन सा नंबर हमारा डिविजिबल होगा। तो इसको नोट कर लीजिएगा, फिर हम लोग इसके आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं, ठीक है। नोट कर लीजिएगा इसको सभी लोग। चलिए इसके आगे देखते हैं। अगर हम लोग बात करें, अब देखिए लिखा है डिविजिबिलिटी बाई आठ और नौ, तो अगर हम लोग बात करें दो की डिविजिबिलिटी हम लोगों ने देख ली कि लास्ट डिजिट क्या होनी चाहिए, इवन होनी चाहिए। तीन और नौ की डिविजिबिलिटी देख ली, क्या होती है कि सम ऑफ डिजिट क्या होना चाहिए, नौ और तीन से डिविजिबल होना चाहिए। अब हमसे क्वेश्चन दे रखा है four eight X three four five six Y, जो आपका सीजीएल का दो हजार बाईस का एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है डिविजिबिलिटी रूल पे। आपसे लिखा है, एक नंबर आपको दे रखा है four eight x three four five six Y, ये आपके पास एक नंबर दे रखा है। पूछा गया है is divisible by seventy two, then find the minimum value of three x plus four Y. हमें क्या बताना है, minimum value of three x plus four Y की वैल्यू बताना है। अब देखिए इस टाइप के क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, उससे पहले आपको सीखनी पड़ेगी आठ और चार की डिविजिबिलिटी। ठीक है, तो हम लोग क्या देखते हैं, फोर का डिविजिबिलिटी रूल देखते हैं और आठ का डिविजिबिलिटी रूल देखते हैं। तो अगर हम लोग फोर के डिविजिबिलिटी रूल की बात करें तो हमारे फोर का डिविजिबिलिटी रूल क्या होता है कि a number is completely divisible by four if its last two digit is divisible by four. यानी कोई भी संख्या, कोई भी संख्या चार से पूर्णतः विभाजित तभी होगी जब उस संख्या की अंतिम दो डिजिट, अंतिम दो क्या होंगी, अंक जो क्या होंगे वो चार से कंप्लीटली डिविजिबल होंगे। जैसे अगर हमारे पास कोई नंबर दे रखा है ए बी सी डी, अगर हमको जानना है कि हमारा चार से डिविजिबल है कि नहीं, तो ये जो लास्ट की दो डिजिट है सी और डी, ये जो लास्ट की डिजिट है ये क्या होनी चाहिए, चार से कंप्लीटली डिविजिबल होनी चाहिए। अगर लास्ट की दो डिजिट हमारी चार से कंप्लीटली डिविजिबल है तो हमारा नंबर भी क्या होगा, चार से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। ठीक है, अगर हम लोग इसके एग्जाम्पल की बात करें, इसके एग्जाम्पल की बात करें तो देखिए हमारे पास एग्जाम्पल दे रखा है, एक नंबर हमसे दे रखा है six five four six five four three two four, ये नंबर हमारे पास दे रखा है। अब हमसे पूछा गया है क्या ये नंबर हमारा चार से कंप्लीटली डिविजिबल है कि नहीं। तो अगर हम लोग को चार से डिविजिबिलिटी चेक करनी है तो हम लोग ने क्या पढ़ा है, लास्ट की दो डिजिट हमारी क्या होनी चाहिए, चार से कंप्लीटली डिविजिबल होनी चाहिए। यानी अगर हम लोग लास्ट की डिजिट की बात करें तो कौन सी डिजिट है हमारी, चौबीस, और चौबीस हमारी क्या होती है, चार से कंप्लीटली डिविजिबल होती है। यानी ये संख्या भी हमारी क्या हो जाएगी, चार से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगी। ठीक है, बस इतनी ही डिविजिबिलिटी रूल है चार का कि क्या किसी भी संख्या की आखिरी की दो जो अंक होती है वो क्या होनी चाहिए, चार से कंप्लीटली डिविजिबल होनी चाहिए। यानी जहां हम लोग इसे कह सकते हैं कि जो चार से डिविजिबल संख्या कब होगी, जब उसकी लास्ट की दो डिजिट क्या होंगी, चार की ही मल्टीपल होंगी। जब वो चार की मल्टीपल होंगी तभी वो संख्या हमारी क्या होगी, चार से डिविजिबल होगी। चार का कोई भी मल्टीपल हो, चार इंटू चार हमारे पास कितना हो जाएगा, सोलह, चार इंटू पांच हमारे पास कितना हो जाएगा, बीस। यानी चार का कोई भी मल्टीपल हो अगर लास्ट की दो डिजिट किसी भी संख्या की, तो वो संख्या हमारी क्या हो जाती है, चार से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाती है। ठीक है, अगर हम लोग एक और एग्जाम्पल की बात करें, एग्जाम्पल हमसे दे रखा है चार नौ छह एक तीन आठ, ये हमसे दे रखा है, क्या ये नंबर हमारा चार से कंप्लीटली डिविजिबल है? तो अगर हम लोग बात करें इसकी लास्ट टू डिजिट की, तो लास्ट टू डिजिट दे रखी है अड़तीस, और अड़तीस यानी चार से डिविजिबल नहीं होती, यानी ये जो संख्या भी होगी हमारी, ये भी हमारी चार से क्या होगी, डिविजिबल नहीं होगी। तो इतनी बात आपको समझ आई। तो चार का डिविजिबिलिटी रूल हमारा यही होता है कि लास्ट की टू डिजिट क्या होनी चाहिए, फोर से डिविजिबल होनी चाहिए। अगर हम लोग बात करें आठ के डिविजिबिलिटी रूल की, अगर आठ के डिविजिबिलिटी रूल की बात करें तो आठ का डिविजिबिलिटी रूल सेम चार के डिविजिबिलिटी रूल जैसा ही होता है। कैसा, कैसा होता है कि आठ की डिविजिबिलिटी हमारी क्या होती है कि किसी भी संख्या की लास्ट की अगर तीन डिजिट हमारी आठ से डिविजिबल है तो वो संख्या भी हमारी क्या हो जाएगी, आठ से डिविजिबल हो जाएगी। वो संख्या भी हमारी क्या हो जाएगी, आठ से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगी। यानी कोई भी नंबर हमारे पास दे रखा है डब्ल्यू एक्स वाई जेड, अगर हमसे नंबर दे रखा है तो लास्ट की ये जो तीन डिजिट है ये हमारी क्या होनी चाहिए, आठ से कंप्लीटली डिविजिबल होनी चाहिए, तभी ये नंबर हमारा क्या होगा, आठ से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। यानी किसी भी संख्या की लास्ट की थ्री डिजिट अगर आठ से कंप्लीटली डिविजिबल है तो हमारा नंबर भी क्या हो जाएगा, आठ से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा। चलिए एक एग्जांपल देखते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल हमारे पास क्या है, चार छह चार पांच और पांच सौ बीस ये हमारे पास दे रखा है। अब हमें चेक करना है कि ये नंबर हमारा आठ से कंप्लीटली डिविजिबल है या नहीं। तो अगर हम लोग बात करें 645 और 520, हमें क्या लेना है, लास्ट की तीन डिजिट पे फोकस करना है। तो लास्ट की तीन डिजिट हमारे पास क्या है, 520। लास्ट की तीन डिजिट क्या है, 520 है, ठीक है। तो अगर हम लोग देखें 520 क्या हमारा चार से डिविजिबल हो जाएगा, तो चार पंचे हमारे पास कितना, आठ पंचे कितना होता है चालीस, और आठ छप्पन, आठ संग हमारे पास कितना होता है अड़तालीस, तो 48, ठीक है। ये हमारे पास कितना जाएगा 48, ठीक है, सिक्स टाइम जाएगा। और हमारे पास कितना कैरी चला जाएगा, फोर कैरी चला जाएगा, और हमारे पास कितना आ जाएगा एट फाइव हमारे पास कितना होता है फोर्टी, यानी ये नंबर हमारा क्या हो जाएगा, एट से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा। ये संख्या भी हमारी क्या हो जाएगी, कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगी, किससे, आठ से, ठीक है। तो क्योंकि लास्ट की तीन डिजिट हमारी क्या है, आठ से कंप्लीटली डिविजिबल है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी बेसिकली आठ और चार की डिविजिबिलिटी, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें, एक चीज आपने देखी होगी, अगर हम लोग बात करें दो की डिविजिबिलिटी की, दो की डिविजिबिलिटी की बात करें तो दो की डिविजिबिलिटी हमारी क्या होती है, लास्ट की डिजिट क्या होनी चाहिए, लास्ट डिजिट क्या होनी चाहिए, इवन होनी चाहिए। दो की डिविजिबिलिटी के लिए लास्ट की डिजिट क्या होनी चाहिए, इवन होनी चाहिए। अगर हम लोग बात करें तीन की डिविजिबिलिटी की या नौ की डिविजिबिलिटी की, तो क्या होना चाहिए, लास्ट मतलब सम ऑफ डिजिट, जो सम है डिजिट्स का, सम ऑफ डिजिट, डिजिट का जो सम है वो क्या होना चाहिए, तीन या नौ से क्या होना चाहिए, कंप्लीटली डिविजिबल होना चाहिए। अगर बात करें अब चार और आठ की, पहले हम लोग चार की बात करें तो चार की बात करें last two digit, last two digit क्या होनी चाहिए, लास्ट टू डिजिट। चार की डिविजिबिलिटी की बात करें तो लास्ट टू डिजिट क्या होनी चाहिए, चार से कंप्लीटली डिविजिबल होनी चाहिए। और अगर हम लोग आठ की बात करें तो क्या होना चाहिए, लास्ट थ्री डिजिट्स, अगर आठ की बात करें तो लास्ट थ्री डिजिट क्या होनी चाहिए, आठ से डिविजिबल होनी चाहिए। तो दो, तीन, नौ, चार और आठ की डिविजिबिलिटी हम लोगों ने पढ़ ली, क्या होती है ये आपके बात लिखी है, आप इसको नोट कर सकते हैं एज अ शॉर्ट। शॉर्ट में आप इसे नोट कर सकते हैं कि दो की डिविजिबिलिटी, तीन और नौ की डिविजिबिलिटी, चार की डिविजिबिलिटी और आठ की डिविजिबिलिटी। ठीक है, अब हम लोग आते हैं अपने क्वेश्चन पे। हमसे कहा गया है कोई भी एक संख्या, ये संख्या हमसे दे रखी है, क्या नंबर हमारे पास दे रखा है, four eight x, four eight x, three four three four five six Y. हमसे कहा गया है ये नंबर क्या होना चाहिए, बहत्तर से अगर divisible is divisible by seventy two, क्या है, बहत्तर से अगर डिवाइड हो जाता है तो हमें क्या बतानी है, minimum value of three x plus four y बतानी है। ठीक है, three x plus four y बतानी है। तो हमें पता है अगर कोई भी नंबर हमारा बहत्तर से डिविजिबल होगा, अगर कोई भी नंबर हमारा बहत्तर से डिविजिबल होगा तो अगर हम लोग बहत्तर के फैक्टर करें, फैक्टर करें तो कितना आएगा, नौ और आठ, यानी बहत्तर का हमारा फैक्टर कितना आएगा, नौ और आठ। कोई भी नंबर अगर किसी भी संख्या से डिविजिबल होता है, डिविजिबल होता है, कोई भी संख्या अगर किसी भी नंबर से डिविजिबल होती है तो वो संख्या उसके फैक्टर से भी क्या होती है, कंप्लीटली डिविजिबल होती है। इस चीज को आप क्या करेंगे, याद रखेंगे। ठीक है, इस चीज को आप क्या करेंगे, याद रखेंगे। अगर कोई भी संख्या है वो अगर किसी भी नंबर से क्या हो रही है, डिवाइड हो रही है, तो वो संख्या उस नंबर के क्या गुणनफल यानी फैक्टर से भी कंप्लीटली डिविजिबल होगी। ठीक है, फैक्टर से भी कंप्लीटली डिविजिबल होगी। तो अगर हम लोग 72 के फैक्टर की बात करें तो कितने आ जाएंगे, नाइन इंटू एट हमारा क्या हो जाएगा, 78। यानी ये जो नंबर हमारे पास दिया है ये क्या होगा, नौ से भी कंप्लीटली डिविजिबल होगा और आठ से भी क्या होगा, कंप्लीटली डिविजिबल होगा। ठीक है, इतनी बात आपको समझ आई। अब हमें जानना है कि आठ की डिविजिबिलिटी हमारी क्या होती है। हमें तो एक्स और वाई की वैल्यू बतानी है, मिनिमम वैल्यू बतानी है, कम से कम वैल्यू क्या हो सकती है एक्स वाई की। लिखा है फाइंड द मिनिमम वैल्यू। तो देखिए हमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। तो आठ की डिविजिबिलिटी हम लोगों ने क्या पढ़ी है कि लास्ट की तीन डिजिट, ये जो लास्ट की तीन डिजिट है ये हमारी क्या होनी चाहिए, आठ से कंप्लीटली डिविजिबल होनी चाहिए। आठ की डिविजिबिलिटी हम लोगों ने क्या पढ़ी है कि जो लास्ट की तीन डिजिट है फाइव, सिक्स और वाई, ये क्या होनी चाहिए, आठ से कंप्लीटली डिविजिबल होनी चाहिए। ठीक है, आठ से क्या होनी चाहिए, कंप्लीटली डिविजिबल होनी चाहिए। तो y की हम लोग क्या ऐसी मिनिमम वैल्यू रखें कि ये डिजिट हमारी आठ से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाए। ठीक है, ठीक है, तो y की वैल्यू हम लोग क्या रख सकते हैं, तो देखिए y की मिनिमम वैल्यू हम लोग क्या रखें, जीरो रखें। पहले हम लोग क्या रखते हैं, जीरो रखते हैं। अगर y बराबर हम लोग जीरो रखें तो क्या ये नंबर हमारा आठ से कंप्लीटली डिविजिबल होगा? तो आठ सत्ते हमारे पास कितना होता है, आठ छंग हमारे पास होता है अड़तालीस, और आठ सत्ते कितना होता है, छप्पन होता है।
एट सेवन जा कितना होता है? फिफ्टी सिक्स होता है, ठीक है? एट फाइव जा फोर्टी, एट सिक्स जा फोर्टी एट और एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स। यानी अगर हम लोग y की जो मिनिमम वैल्यू जीरो, सबसे मिनिमम वैल्यू जीरो ही तो रख सकते हैं, तब ये नंबर हमारा क्या हो जाएगा? आठ से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा। यानी हमें यहाँ पे क्या पता चल गया? Y की वैल्यू पता चल गई मिनिमम, y की वैल्यू कितनी है? जीरो, ठीक है। तो नंबर हमारे पास क्या आ गया? Four eight x three y three four five six और जीरो। अब हमें नंबर पता चल गया है, ठीक है, कि हमारे पास लास्ट डिजिट नंबर की क्या है, मिनिमम वैल्यू क्या है y की, जीरो है। किससे हमने पता लगाया? आठ की डिविजिबिलिटी से। अब हमें क्या निकालना है? ये x की वैल्यू निकालनी है। X की वैल्यू निकालनी है तो हम लोग नाइन का डिविजिबिलिटी रूल हमारा क्या होता है कि सम ऑफ डिजिट क्या होना चाहिए, नौ से डिविजिबल होना चाहिए। तो अगर हम लोग इसका डिजिट सम करें तो कैसे करेंगे? आठ चार हमारे पास हो जाएगा तेरह, ठीक है, आठ चार हो गया हमारे पास बारह, और बारह तीन हमारे पास कितना हो गया? पंद्रह, ठीक है, बारह तीन पंद्रह, और पंद्रह और चार हमारे पास कितना हो गया? उन्नीस हो गया। उन्नीस पांच हमारे पास कितना हो गया? उन्नीस और पांच हमारे पास कितना हो गया? चौबीस हो गया, और चौबीस और छह हमारे पास कितना हो गया? तीस हो गया, ठीक है, चौबीस और छह हमारे पास कितना हो गया? तीस हो गया, ठीक है। यानी ये वैल्यू का सम हमारे पास कितना आ रहा है? तीस प्लस एक्स आ रहा है। अब एक्स की क्या हम मिनिमम वैल्यू रखें कि ये नंबर हमारा नौ से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाए? तो एक्स की वैल्यू अगर हम लोग जीरो रखें तो तीस नौ से डिविजिबल नहीं है, वन रखें तब भी नौ से डिविजिबल नहीं है, टू रखें तब भी डिविजिबल नहीं है, थ्री रखें तो हम लोग क्या करेंगे, नाइन का टेबल पढ़ेंगे। तो नाइन फोर हमारा कितना होता है? थर्टी सिक्स होता है। यानी अगर हम लोग इसकी मिनिमम वैल्यू देखें, इसकी मिनिमम वैल्यू देखें तो x की जो मिनिमम वैल्यू होगी वो हम लोग कितनी रख सकते हैं? छह रख सकते हैं। X की मिनिमम वैल्यू कितनी रख सकते हैं? छह रख सकते हैं, ठीक है, छह रख सकते हैं। यानी हमें क्या पता चल गया, y की मिनिमम वैल्यू पता चल गई कितनी, जीरो, और x की मिनिमम वैल्यू पता चल गई कितनी, छह। हम लोग क्या कर देंगे, अपने एक्सप्रेशन में रख देंगे। एक्सप्रेशन है थ्री एक्स प्लस का हमारे पास क्या है, four y, three x plus का क्या है, फोर वाई है। तो x की जगह हम लोग क्या रख सकते हैं, x की जगह हमें पता है कितनी वैल्यू है, छह, और y की वैल्यू हमारे पास कितनी है, जीरो। यानी हमारे पास एक्सप्रेशन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, छह तिया हमारे पास कितना हो जाएगा, अट्ठारह, छह तिया हमारे पास कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। यानी x three x plus four y की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, अट्ठारह। अगर हम लोग ऑप्शन की बात करें तो fourth option none of these हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में ऐसा ही देखने को मिलेगा। ये हमारा एसएससी सीजीएल का 2022 का क्वेश्चन हम लोगों ने उठाया था, आप इसे सर्च भी कर सकते हैं, आप इसे सर्च भी कर सकते हैं। तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको क्या एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा, ठीक है। ये आपको डिपेंड करता है कि आप कैसे वैल्यूज को फाइंड आउट करते हैं, क्योंकि हमें लास्ट में y दे रखा था, यानी हमें आठ की डिविजिबिलिटी पहले चेक करनी पड़ेगी, और आठ की डिविजिबिलिटी हमारी क्या होती है, एक बार फिर रिपीट करे दे रहे हैं, बार बार रिपीट कर रहे हैं ताकि आपको याद हो जाए कि आठ की डिविजिबिलिटी हमारी क्या होती है कि लास्ट की थ्री डिजिट क्या होनी चाहिए, आठ से कंप्लीटली डिविजिबल होनी चाहिए। तो लास्ट की थ्री डिजिट हमारी y की वैल्यू में निकालनी थी, मिनिमम वैल्यू निकालनी थी, यानी कम से कम वैल्यू रखनी थी। तो y की वैल्यू जब हमने जीरो रखी तभी हमारी क्या हो गई, नंबर सेटिस्फाई हो गए, क्योंकि लास्ट की तीन डिजिट, लास्ट की तीन संख्याएं क्या हो रही थी, अंक हो रहे थे, आठ से हमारे डिविजिबल हो रहे थे। तो हम लोगों ने y की वैल्यू रख दी और x की वैल्यू निकालनी थी। सम ऑफ डिजिट क्या होना चाहिए, नौ से डिविजिबल होना चाहिए। तो सम ऑफ डिजिट किया, सम ऑफ डिजिट कितना आया हमारे पास तीस, और तीस प्लस एक्स किया बराबर छह रख, तीस प्लस एक्स यानी x की वैल्यू हमें कितनी पता चल गई, छह होती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आया था, ठीक है, नोट कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दूसरा। इस क्वेश्चन जिसको स्क्रीनशॉट लेना हो ले सकता है। इसी टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेगा, ठीक है। अब अगर हम लोग दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन हमसे दे रखा है, क्वेश्चन की बात कर लिखा है इफ द नंबर एक हजार पांच, नंबर हमारे पास क्या दे रखा है वन जीरो, नंबर दे रखा है one zero zero five x और फोर। ये हमसे क्या पूछा गया है कि हमसे पूछा गया है if a number is completely divisible by eight then the smallest integer in the place of x will be. हमें क्या बताना है, स्मॉलेस्ट इंटीजर बताना है x के प्लेस पे, ठीक है। X के प्लेस पे क्या बतानी है, स्मॉलेस्ट इंटीजर बतानी है, ठीक है। तो x एट से डिविजिबल है, यानी इसकी लास्ट की डिजिट क्या होनी चाहिए, आठ से कंप्लीटली डिविजिबल होनी चाहिए। तो अगर हम लोग लास्ट की डिजिट की बात करें तो कितनी है लास्ट की digit, five x four, five x four यानी ये नंबर हमारा क्या होना चाहिए, आठ से डिविजिबल। अब हम लोग x की क्या वैल्यू रखें, अगर आप x बराबर जीरो रखें, x बराबर जीरो रखें तो x बराबर जीरो रखने पे क्या ये हमारा नंबर कंप्लीटली डिविजिबल हो रहा है, तो फाइव जीरो फोर आठ से हमारा डिविजिबल हो जाएगा। तो आठ सतह हमारे पास क्या होता है, आठ छंग हमारे पास हो जाएगा अड़तालीस, और आठ तिहाई हमारे पास कितना होता है चौबीस, यानी जीरो रखने पे ये हमारा क्या हो रहा है, कंप्लीटली डिविजिबल हो रहा है। यानी x की जो हमारी मिनिमम स्मॉलेस्ट इंटीजर हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, यानी जीरो ही क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। x की वैल्यू जब हम लोग क्या रख देंगे, जीरो रख देंगे, तो हमारा ये इक्वेशन क्या हो जाएगी, बिल्कुल सेटिस्फाई हो जाएगी और आठ से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगी, जिसमें हमारी जीरो क्या है, स्मॉलेस्ट इंटीजर है, ठीक है, स्मॉलेस्ट इंटीजर है। नोट कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, अपने इलेवन की डिविजिबिलिटी चेक करते हैं, ग्यारह की डिविजिबिलिटी हम लोग देखेंगे, ठीक है, नोट कर लीजिएगा इसको। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन देखेंगे आगे। अब हमारे पास जो क्वेश्चन है, अभी आठ की डिविजिबिलिटी पे एक दो और क्वेश्चन है, ठीक है। अब हमसे लिखा है find the greatest value of A plus B. Question बढ़िया है, ये सारे आपके Exam-Oriented क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, ठीक है। आप इसे चेक भी कर सकते हैं, ये सारे क्वेश्चन आपके सीजीएल के एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। हमसे लिखा है find the greatest value of A plus B such that a eight digit number, number हमें क्या दे रखा है, eight digit, four five two three A six zero और लास्ट में क्या दे रखा है? बी। ये नंबर हमसे दे रखा है डिविजिबल बाई पंद्रह। तो हम लोगों ने अभी देखा था कि हमारा कोई भी नंबर अगर किसी भी नंबर से डिविजिबल होगा तो वो नंबर उसके फैक्टर से भी डिविजिबल होगा। तो पंद्रह से डिविजिबिलिटी हमें नहीं पता है, लेकिन अगर हम लोग पंद्रह को ब्रेक करें तो हम लोग पंद्रह को कैसे ब्रेक कर सकते हैं? तीन और पाँच में। थ्री इंटू फाइव क्या कर सकते हैं? ब्रेक कर सकते हैं। यानी अगर हमारा कोई भी नंबर तीन और पाँच से पंद्रह से डिविजिबल होगा तो वो नंबर हमारा तीन और पाँच से भी क्या होगा? डिविजिबल होगा। और अगर डिविजिबिलिटी ऑफ़ फाइव की बात करें, डिविजिबिलिटी ऑफ़ डिविजिबिलिटी ऑफ़ फाइव की अगर हम लोग बात करें तो हमारी जो फाइव की डिविजिबिलिटी होती है, इसका रूल क्या होता है कि लास्ट डिजिट, जो हमारी लास्ट डिजिट होती है किसी भी नंबर की, लास्ट डिजिट क्या होनी चाहिए? या तो ज़ीरो होनी चाहिए या तो पाँच होनी चाहिए। लास्ट डिजिट, किसी भी नंबर की लास्ट डिजिट क्या होनी चाहिए? आखिरी अंक क्या होना चाहिए? या तो ज़ीरो होना चाहिए या तो पाँच होना चाहिए, तभी हमारा नंबर पाँच से डिविजिबल होगा। ठीक है? अगर हम लोग डिविजिबिलिटी दस की बात करें, डिविजिबिलिटी ऑफ़ टेन की बात करें, अगर हम लोग दस की डिविजिबिलिटी की बात करें तो डिविजिबिलिटी ऑफ़ डिविजिबिलिटी ऑफ़ टेन, तो टेन की डिविजिबिलिटी की बात करें तो टेन का डिविजिबिलिटी रूल हमसे ये कहता है कि लास्ट की डिजिट, लास्ट डिजिट जो होती है, लास्ट डिजिट वो हमारी क्या होनी चाहिए? हमेशा ज़ीरो होनी चाहिए। लास्ट की डिजिट क्या होनी चाहिए? हमेशा ज़ीरो होनी चाहिए किसी भी नंबर की, तभी वो नंबर हमारा क्या होगा? दस से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन हमसे दे रखा था four five two three A six zero B, ये नंबर है, ये नंबर हमारा तीन और पाँच से डिविजिबल है या नहीं, मतलब पंद्रह से डिविजिबल है या नहीं। ठीक है, हमको वैल्यू निकालनी थी ए प्लस बी की। तुम्हें पता है कि तीन से डिविजिबिलिटी हम लोग कैसे चेक करते हैं कि नंबर्स को ऐड कर दें, सम ऑफ़ डिजिट क्या होना चाहिए? तीन से डिविजिबल होना चाहिए। और पाँच की डिविजिबिलिटी अभी हम लोगों ने पढ़ी कि लास्ट की डिजिट क्या होनी चाहिए? ज़ीरो या तो पाँच। ठीक है, ज़ीरो होनी चाहिए या तो पाँच होनी चाहिए। फाइंड द ग्रेटेस्ट वैल्यू, अब हमें क्या निकालना है? ग्रेटेस्ट वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो अगर हम लोग ग्रेटेस्ट वैल्यू की बात करें तो बी जो होगा, बी की हमारी ग्रेटेस्ट वैल्यू कितनी हो जाएगी? पाँच हो जाएगी। ज़ीरो रख नहीं सकते, मिनिमम वैल्यू की बात नहीं की गई है, ग्रेटेस्ट वैल्यू की बात की गई है, यानी बी की वैल्यू क्या हो जाएगी? पाँच हो जाएगी, क्योंकि पाँच से डिविजिबिलिटी के लिए लास्ट की डिजिट को या तो ज़ीरो या तो पाँच होना चाहिए, तभी नंबर हमारा क्या होगा? पाँच से डिविजिबल होगा। तो बी की वैल्यू हम लोगों ने लिख दी पाँच। और अगर हम लोग बात करें तीन से डिविजिबिलिटी की, तो नंबर हमारे पास क्या बन के आ गया? Four five two three A six zero और कितना आ गया? पाँच। और अगर हमें तीन से डिविजिबिलिटी चेक करनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा? सम ऑफ़ डिजिट करना पड़ेगा। तो हमारे पास हो गया चार और पाँच कितना हो गया? नौ।
चार और पाँच कितना हो गया? नौ, यानी ये नंबर कट गया। तीन हमारा कट गया, तीन से डिविजिबिलिटी की अगर हम लोग बात करें, देखिए पाँच छह हमारे पास कितना हो गया? ग्यारह, छह पाँच ग्यारह, और ग्यारह और दो हमारे पास कितना हो गया? ग्यारह और दो हमारे पास कितना हो गया? तेरह हो गया। ग्यारह और दो कितना हो गया? तेरह, यानी तेरह प्लस ए बराबर आ गया, ठीक है। अब देखिए तीन से डिविजिबल होने के लिए आपको कितना ए की वैल्यू मैक्सिमम आप कितनी रख सकते हैं? तीन से डिविजिबिलिटी के लिए हम लोग ए की मैक्सिमम वैल्यू कितनी रख सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग ए की बात करें तो मैक्सिमम वैल्यू हम लोग कितनी रख सकते हैं ए की? जब हम लोग तीन से डिविजिबिलिटी चेक करनी हो तो मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू कितनी रख सकते हैं? सात या आठ, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें ए की मैक्सिमम वैल्यू आठ हम लोग रख दें, आठ ही रख सकते हैं, नौ रखेंगे तो तीन से डिविजिबल नहीं होगा। तेरह आठ हमारा कितना हो जाएगा? इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। तेरह आठ इक्कीस हो जाएगा, यानी ए की मैक्सिमम वैल्यू कितनी रख सकते हैं? आठ। हमसे पूछा गया है A plus B, A plus B की वैल्यू पूछी गई है, दोनों को ऐड कर देंगे तो ए प्लस बी कितना आएगा? पांच प्लस आठ हो जाएगा, और आठ पांच हमारे पास कितना आ जाएगा? आठ और पांच हमारे पास कितना आ जाएगा? आठ पांच हमारे पास आ जाएगा तेरह के इक्वल। आठ पांच हमारे पास कितना आ जाएगा? तेरह इक्वल, यानी फोर्थ ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नोट कर लेंगे आप इस क्वेश्चन को। फिर हम लोग एक और क्वेश्चन देखते हैं जो आपके नीचे दिया गया है, ठीक है। इस क्वेश्चन को भी हम लोग जल्दी से कंप्लीट कर रहे हैं। तो ये ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आएंगे, आपसे डायरेक्ट डिविजिबिलिटी नहीं पूछेगा, या तो आपको वो सीरीज देगा या तो आपको इस टाइप की एक इक्वेशन देगा, ठीक है। अब हमारे पास ये क्वेश्चन दे रखा है, if a nine digit number, एक हमसे क्या दे रखा है, नौ डिजिट की संख्या दे रखी है, संख्या हमसे क्या दे रखी है, आठ नौ पांच छह, कितना दे रखा है, तीन एक्स आठ सात वाई, ठीक है। ये हमसे क्या दे रखा है, नंबर दे रखा है, और हमसे कहा गया है डिविजिबल बाई बहत्तर, then find the value of, हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, अंडर रूट के अंदर eight x minus six y की वैल्यू निकालनी है। किसकी, eight x minus six y की वैल्यू निकालनी है। सेम प्रोसेस करना है, ये नंबर है, हमें वैल्यू निकालनी है एट एक्स अंडर रूट के अंदर eight x minus six y की। नंबर हमसे कहा गया है कि बहत्तर से कंप्लीटली डिविजिबल है, और अगर नंबर बहत्तर से कंप्लीटली डिविजिबल है यानी नौ और आठ से भी क्या होगा, कंप्लीटली डिविजिबल होगा। तो आठ से डिविजिबिलिटी कैसे चेक करेंगे कि लास्ट की थ्री डिजिट क्या होनी चाहिए, आठ से कंप्लीटली डिविजिबल होनी चाहिए। तो आठ एक्स और वाई डिवाइडेड बाई आठ, अब आठ से कब डिविजिबल होगी, अगर आठ की वैल्यू हम लोग जीरो रखें, ठीक है, तो नंबर हमारा क्या है, डिविजिबल नहीं होगा। अगर आठ की वैल्यू हम लोग कितने रखें, आठ की वैल्यू एक रखें, तब भी हमारा क्या है, नंबर डिविजिबल नहीं है आठ से। लेकिन अगर हम लोग y की वैल्यू, y की वैल्यू दो रख दें, y की वैल्यू दो रख दें तो हमारा क्या हो जाएगा, नंबर कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा, क्योंकि 872 हमारा क्या हो जाएगा, आठ से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा। तो y की वैल्यू तो हमें पता चल गई कितनी आ गई, दो, और y की वैल्यू जैसे ही हमें पता चल जाएगी आठ नौ पांच छह तीन एक्स आठ सात और दो, ठीक है? हमें संख्या पता चल गई, नौ से डिविजिबिलिटी हम लोग क्या सम ऑफ़ डिजिट करके निकाल लेंगे तो नौ हमारा कैंसिल हो गया, छह तीन नौ ये भी हमारा कैंसिल हो गया, सात दो नौ भी हमारा कैंसिल होगा, आठ पाँच तेरह, आठ आठ सोलह और सोलह पाँच हमारे पास कितना आ जाएगा, सोलह पाँच आ जाएगा इक्कीस, और इक्कीस प्लस एक्स हमारे पास आ जाएगा, यानी एक्स की वैल्यू हम लोग सीधे बता देंगे एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सत्ताईस हमारा नौ से कंप्लीटली डिविजिबल होता है, यानी एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई निकल के छह, तो x की वैल्यू हमारे पास छह आ गई, y की वैल्यू कितनी आ गई दो आ गई। इसको अपनी इक्वेशन में रख देंगे, इक्वेशन हमारे पास क्या दे रखी है अंडर रूट के अंदर एट इंटू एक्स, ठीक है, एट सिक्स हमारा कितना होता है फोर्टी एट होता है, ठीक है, एट सिक्स फोर्टी एट होता है, और सिक्स इंटू टू यानी छह दूनी हमारे पास कितना आ गया बारह, तो हमारे पास अड़तालीस माइनस बारह आ गया, अड़तालीस माइनस कितना आ गया बारह, तो अड़तालीस माइनस बारह की अगर हम लोग बात करें तो कितना आ जाएगा हमारे पास छत्तीस, और छत्तीस किसका अंडर रूट होता है छह का, ठीक है, छत्तीस किसका अंडर रूट होता है छह का, यानी राइट आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा सिक्स। तो एग्जामिनेशन में आपसे इसी टाइप के क्वेश्चन आएँगे, इसी टाइप के क्वेश्चन आपसे क्या एग्जाम में पूछे जाएँगे। कैसे, आपसे नौ की डिविजिबिलिटी पूछ दी, आठ की डिविजिबिलिटी पे रूल दे दिया, या इनका जो कॉमन मल्टीपल होगा, कॉमन मल्टीपल जैसे बहत्तर क्या है आठ और नौ का कॉमन मल्टीपल है, मल्टीप्लाई करके, तो इससे भी आपसे डिविजिबिलिटी रूल पे क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा, ठीक है। तो ये हमारी कितनी हमने डिविजिबिलिटी पढ़ ली, दो की डिविजिबिलिटी पढ़ ली, तीन और नौ की डिविजिबिलिटी पढ़ ली, चार और आठ की डिविजिबिलिटी पढ़ ली, पाँच और दस की डिविजिबिलिटी पढ़ ली, ठीक है। एट द लास्ट, ठीक है, जो कल की हमारी class होगी उसमें हम लोग क्या देखेंगे, इलेवन और मोस्ट इंपॉर्टेंट अपनी सात और तेरह की डिविजिबिलिटी देखेंगे। किसकी, सात और तेरह से डिविजिबिलिटी सीखेंगे हम लोग। तो आज की class बस हमारी यहीं पे ओवर हो रही है डिविजिबिलिटी की। कल की class में मत जुड़ना भूलिएगा, हम लोग ग्यारह और तेरह और सात की डिविजिबिलिटी देखेंगे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट उस पर क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में, तो आप लोग जुड़ना मत भूलिएगा हमारे साथ। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच.